नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का agriculture coaching mp में। मैं vijaymandav आज आपके लिए लेके आया हूँ सश्यक्रम के कुछ क्वेश्चन जो कि एग्ज़ाम में आए हुए भी हैं और एग्ज़ाम से रिलेटेड भी हैं इनमें से कुछ क्वेश्चन। तो इन क्वेश्चनों को हम एक एक करके देखेंगे, अंत तक बने रहिए। पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है, ज़मीन के एक टुकड़े पर अदरक, काली मिर्च और नारियल के इकट्ठे उगाने को कहते हैं, है ना। यानी कि ज़मीन के एक टुकड़े पर अदरक, काली मिर्च और नारियल को इकट्ठे उगाने को क्या कहते हैं? अनेक कथा सस्यन, बहुपर्तीय सस्यन, अनुपद सस्यन, अंतरा सस्यन। तो जल्दी से जवाब बताइए। तो इसका जो उत्तर होगा दोस्तों वो होगा बहुपर्तीय सस्यन, है ना। जिनका बहुपर्तीय उत्तर आया वो जवाब बिल्कुल सही है। बाकी सब अपने जो है याद रखें इस उत्तर को। हाँ, अगर कोई डाउट भी निकले ना तो कमेंट में ज़रूर पूछ लेना ताकि अगली क्लास में आपके जवाब दे सकूं। ठीक है दोस्तों, अब है हमारा रिले क्रॉपिंग, है ना, यानी कि रिले फसल पद्धति का उदाहरण है, है ना। अब रिले फसल सभी ने सुना होगा। रिले फसल की जो पद्धति होती है उसका उदाहरण क्या है? ए धान गेहूं, बी मक्का गेहूं मूंग, सी मक्का अगेती आलू गेहूं लोबिया, धान गेहूं धान, है ना। तो अब भैया जिन्होंने अच्छी तरीके से तैयारी की है वो तो समझ, समझ गए होंगे इस क्वेश्चन को, क्योंकि धान, धान के बाद गेहूं की बुआई की, उसके बाद पड़ती हो गई, है ना। मक्का गेहूं और फिर मूंग, फिर आया मक्का अगेती, उसके बाद आलू की बुआई की, फिर गेहूं की और उसके बाद लोबिया, फिर आया धान गेहूं गन्ना। ठीक है, तो अब इनमें से उत्तर देना है आप लोगों को। तो इसका उत्तर क्या आएगा दोस्तों? इसका उत्तर आएगा धान और गेहूं। ठीक है, हाँ, थोड़ा सा समय लग रहा है ताकि उसमें आप ही का जो है इम्पोर्टेंस और अच्छा हो सके, आपको समझ में आ सके। फिर भी समझ में ना आया हो तो कमेंट में ज़रूर पूछें, मैं अगली जो नेक्स्ट क्लास होगी हमारी उसमें जवाब ज़रूर दूंगा। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, दो फसलों को साथ-साथ इस प्रकार उगाया जाता है जब मुख्य तथा गौण दोनों ही फसलों को उत्पादन बढ़ जाता है, कहते हैं। क्या कहते हैं भैया?
सहयोगी सस्यन, सहचर सस्यन, समांतर सस्यन, बहुखंडीय सस्यन, है ना। जल्दी से कमेंट में बताओ, ऐसा नहीं कि मैं उत्तर दे दूं उसके बाद आपकी कमेंट आ रही है। तो इसका जो उत्तर आएगा वो है सहयोगी सस्यन, यानी कि सेनेरगेटिक क्रॉपिंग, है ना। अब आएगा हमारा धान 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 फसल चक्र इंगित करता है। कौन सी फसल चक्र इंगित करता है भैया? धान धान धान। बहुफसलीय खेती, मिश्रित खेती, अंतराशस्य या एक फसल। तो इसका जो उत्तर आएगा वो है एक फसल। ठीक है दोस्तों, हाँ, मतलब इस ऋतु में धान लगाई, फिर अगली वर्षा ऋतु में फिर ध्यान धान लगाई, फिर अगली वर्षा जब आएगी तब फिर से धान लगाई। इनके पास संसाधनों की अनुपलब्धता रहती है, पानी की भी कमी होती है, तो इस वजह से। ठीक है दोस्तों, अब आएगा हमारा अगला प्रश्न, गेहूं की जो कि फसलों को एक साथ मिलाकर बोने को कहते हैं, मिश्रित शस्य, द्विशस्य, पारंपरिक खेती या एकल शस्य। तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा मिश्रित शस्य। ठीक है दोस्तों, हाँ, अगर गेहूं के साथ जो उग गया है, है ना, या लग गया है तो उसे खरपतवार भी कहा जाता है, ध्यान रहे इस बात का, है ना। अब आएगा हमारा शरदकालीन गन्ना प्लस आलू एक अच्छा उदाहरण है। सहचर सस्यन का, मिश्रित सस्यन का, बहुस्तरीय सस्यन का या सहक्रियावादी सस्यन का। तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा सहक्रियावादी सस्यन, है ना, यानी कि साथ में क्रिया की जा रही है, इन दोनों में एक ही क्रिया की जाती है। ठीक है, आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। अब हमारा जो अगला प्रश्न है नेक्स्ट, वो है डॉक्टर शेर सिंह वेंस ने निम्न में से कौन सी पद्धति दी है? अनुपात सस्यन, अतिछादन सस्य, सहचर सस्यन, मिश्रित सस्यन। कौन सी पद्धति दी है डॉक्टर शेर सिंह वेंस ने? <clears throat> अगर हाँ, जिन लोगों ने डेफिनेशन के पे अगर ध्यान दिया होगा तो हो गया होगा, है ना, क्लियर।
तो इसका जो उत्तर आएगा वो है अनुपात सस्यन, है ना। क्या आएगा? अनुपात सस्यन। अब आएगा हमारा निम्नलिखित में से कौन सी वृद्धि कारक खेती का उदाहरण है? गेहूं के साथ चना बोना, बरसीम के साथ सरसों लगाना, कपास के साथ जौ लगाना, कपास के साथ भिंडी लगाना। वृद्धि कारक फसल का उदाहरण पूछा है उसने, ठीक है। हाँ, कपास के साथ भिंडी लगाने का क्या मतलब हुआ भैया? रक्षक फसल हो गई ये तो, है ना। ये भी अलग हो गया, खरपतवार का रूप में कार्य करेगा, ये भी अलग हो गया, है ना, कि नहीं हुआ? बताओ जल्दी सही। तो इसका जो उदाहरण आएगा दोस्तों वो आएगा बरसीम के साथ सरसों लगाना, है ना, बरसीम के साथ सरसों लगाना। तो इसका उत्तर क्या आएगा दोस्तों? बरसीम के साथ सरसों लगाना, है ना। थोड़ी सी इश्यू आ गया था, है ना। तो इसका जो उत्तर आएगा वो है बरसीम के साथ सरसों लगाना। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, वो है सोयाबीन को किस फसल के साथ अंतः फसल के रूप में बोया जाता है? बताओ भैया, गेहूं, चना, मक्का या तंबाकू? तो नॉर्मली रूप से अगर हम देखें, है ना, सामान्य रूप से अगर हम देखें तो जो सोयाबीन होती है उसे मक्का के साथ अक्सर लगाया हुआ देखा होगा आपने, है ना। कभी सोयाबीन के साथ गेहूं लगाते हुए देखा है? नहीं। चना लगाते हुए देखा है? नहीं। तंबाकू लगाते हुए देखा है? नहीं। मक्का लगाते हुए सबने देखा है। अगर तुक्का भी लगाना हो तो भैया यही, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो प्रश्न है हमारा वो है मुख्य फसल की कीटों एवं बीमारियों एवं अन्य शत्रुओं से रक्षा के लिए उसके चारों ओर लगाई जाने वाली फसल कहलाती है। क्या कहलाती है भैया? एक बार और प्रश्न सुनो ध्यान से। मुख्य फसल की कीटों, बीमारियों एवं अन्य शत्रुओं से रक्षा के लिए, है ना, कीटों, बीमारियों एवं अन्य शत्रुओं से रक्षा के लिए उसके चारों ओर लगाई जाने वाली फसल को कहते हैं, क्या कहते हैं? सहायक फसल, ट्रैप क्रॉप, सीमांत फसल या उपरोक्त सभी।
तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा सीमांत फसलें, है ना। क्या आएगा? सीमांत फसलें। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की। तो दोस्तों अगला जो प्रश्न है वो है रिले क्रॉपिंग पद्धति को सर्वप्रथम किसके द्वारा अपनाया गया? किसने अपनाई थी भैया? लो फ्लिट्ज द्वारा, एन बोरलाग द्वारा, डॉक्टर एस एस बेंस द्वारा या डॉक्टर स्वामीनाथन द्वारा? अरे कमेंट रुकनी नहीं चाहिए भैया, जल्दी से उत्तर चाहिए मेरे को। आसान से क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा कठिन नहीं है। डॉक्टर एस एस बेंस द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? डॉक्टर एस एस बेंस द्वारा। अगला जो प्रश्न है वो है किस प्रकार की फसल पद्धति में शस्य सघनता हंड्रेड प्रतिशत होती है? मोनोकल्चर, मोनोक्रॉपिंग, मल्टीपल क्रॉपिंग या उपयुक्त तो सभी की? हम्म तो भैया इसका जो उत्तर आएगा वो है मोनोक्रॉपिंग। ठीक है दोस्तों, हम्म अगर ध्यान लगा के पढ़ोगे तो जरूर आ जाएगा, है ना, अन्यथा तो कभी नहीं आएगा। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है बहुसस्योत्पादन के लिए निम्न में से कौन सी आवश्यकता की विशेष जरूरत होती है? सिंचाई के साधनों की, उर्वरकों की, अच्छे बीज की या उपयुक्त सभी की? हर नॉर्मल सा क्वेश्चन है, अब इसका तो जवाब आना चाहिए। किसकी आवश्यकता होती है सबसे अधिक? सिंचाई के साधनों की, उर्वरकों की, अच्छे बीज की या उपयुक्त सभी की? तो इसका जो उत्तर आएगा वो है उत्तर नंबर डी, उपयुक्त सभी, है ना। सिंचाई के साधनों की भी आवश्यकता पड़ेगी, उर्वरक की भी आवश्यकता पड़ेगी, अच्छे बीज की भी आवश्यकता पड़ेगी। इन तीनों के बगैर आप बहुसस्य उत्पादन नहीं कर सकते, है ना, अधिक उत्पादन प्राप्त नहीं कर सकते। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब है हमारा पेड़ वाली फसलों में खेती किस प्रकार की होती है? बहुफसली खेती, बहुखंडीय खेती, अविराम खेती या एक फसलीय खेती?
तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा बहुखंडीय खेती, है ना। बहुखंडीय खेती, है ना, यानी कि अलग-अलग खंड, बहुत सारे खंड जो होते हैं उनमें विभाजित किया जाता है, उसके बाद खेती की जाती है। किसमें? पेड़ वाली फसलों में। ठीक है दोस्तों, ध्यान रहे इस बात का। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब है गन्ने के खेत में किस फसल को अंतरा फसल के रूप में उगाते हैं? गन्ने के खेत में किस फसल को अंतरा फसल के रूप में उगाते हैं? ए धान को, नहीं, ए मक्का को, बी धान को, सी कम अवधि की दलहनी फसल को, या डी अरंड को। जल्दी से उत्तर दो। तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा कम अवधि की दलहनी जो फसल होगी उसको लगाते हैं, है ना। हम्म, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुमंजिली फसल पद्धति के फलाध्यानों में विख्यात है। एक बार और सुनो, बहुमंजिली फसल पद्धति के फलोद्यानों में विख्यात है। क्या विख्यात है भैया? आम, नारियल, चाय या अनार? तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा उत्तर बी, नारियल। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब आएगा हमारा रिले क्रॉपिंग सिस्टम का उदाहरण है मक्का, सरसों, बाजरा प्लस लोबिया, मक्का, आलू, गेहूं, मूंग, उड़द, गेहूं, मूंग, बाजरा, सरसों, मूंग। देखो पहले भी मैं समझा चुका हूँ कि ये डैश डैश लगे हैं, मतलब एक फसल छूटी हुई है। उसके बाद जो बाजरा प्लस लोबिया है वो एक ही फसल है, यानी कि साथ में लगाई हुई फसल है। ठीक है दोस्तों, तो कौन सी फसल का मतलब रिले क्रॉपिंग का उदाहरण कौन है बताइए। हम दूसरी बार पढ़ रहे हैं प्रश्न, आना चाहिए सभी को। तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा मक्का, आलू, गेहूं और मूंग। ठीक है दोस्तों, अब आएगा हमारा बहुस्तरीय फसल प्रणाली कहाँ अपनाई जाती है? बहुस्तरीय फसल प्रणाली कहाँ अपनाई जाती है? जम्मू कश्मीर में, कर्नाटक और केरल में, बिहार और मध्य प्रदेश में, राजस्थान और हरियाणा में।
तो इसका जो उत्तर आएगा दोस्तों वो आएगा कर्नाटक और केरल में बहुस्तरीय फसल प्रणाली अपनाई जाती है। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ आज के हमारे सारे क्वेश्चन खत्म होते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में। इसी के साथ अगला जो हमारा टॉपिक होगा है ना, या चैप्टर होगा, वो होगा फसल चक्र। अगले जो क्लास होगी हमारी उसमें हम फसल चक्र के क्वेश्चनों के बारे में जानेंगे, कौन-कौन से एग्जाम में आए हैं उनके बारे में जानेंगे। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आपकी तैयारी को बेहतर बनाए रखिए और रेगुलर क्लास लेते रहिए। मेरे हिसाब से तो वही आपके लिए भी बेहतर रहेगा, क्योंकि अपनी तैयारी के लिए जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत ज़रूरी होते हैं। अटेम्प्ट करो, है ना, कितने कोई क्वेश्चन सही निकलते हैं वो कमेंट में लिखो भी सही कि हाँ मेरे इतने क्वेश्चन सही है, इतने गलत है, और अपनी तैयारी बेहतर करो। ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।